हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दासदेव और अपने YouTube channel MrIndia Infos में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं रिव्यू लेके आया हूं जो Samsung की 11 के जी की top load fully automatic washing machine है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इसका Model नंबर बताना चाहूँगा, WA11J5751SP TL। तो दोस्तों जैसे कि आप ये देख रहे हैं ये Silver कलर में है, तो ऊपर सामने आप Samsung की ब्रांडिंग भी देख रहे हैं। और दोस्तों अभी मैं अगर बताना चाहूँ आपको, जैसे इसमें ये लिखा हुआ WA11J, ये जो सीरीज़ पहले आ रही थी, अभी जो नई सीरीज़ इसकी आई है टी सीरीज़ आई है, जो कि टी सीरीज़ है वो नीचे से लेके मतलब स्टार्टिंग से लेके पाँच किलो से लेके दस किलो तक मैक्सिमम उसमें अभी तक मॉडल आ चुके हैं। तो जिसमें एक नई टेक्नोलॉजी आ चुकी है इन्वर्टर मोटर की। तो जैसे कि आपने Samsung के सभी होम अप्लायंसेस आप देख ही रहे होंगे जिसमें इन्वर्टर टेक्नोलॉजी आती है, वैसे ही इन्होंने मशीन में भी इन्वर्टर टेक्नोलॉजी दे दी। तो अगर देखा जाए तो ये मॉडल तो पहले वाला ही है, तो जे सीरीज़ का मॉडल ही है, इसमें उन्होंने मोटर थोड़ी सी चेंज करके भेज दी है, जिसको हम इन्वर्टर मोटर कहते हैं। तो ये जो <clears throat> आप ऐसा भी बोल सकते हैं मोटर चेंज करके भेज दी इन्होंने, या फिर ऑलरेडी ये 10 से ऊपर जितनी मशीन आती है, 11 किलो की, 14 किलो की और 16 किलो की, इससे ऊपर जितनी मशीन आती है 24 किलो तक, तो उसमें सभी में इन्वर्टर मोटर ऑलरेडी आ रही थी पहले। तो इससे पहले मैंने एक रिव्यू किया था जो कि 9 किलो की मशीन थी फुली ऑटोमेटिक, वो भी Samsung की थी, वो भी जे सीरीज़ की थी, उसमें इन्वर्टर मोटर नहीं थी। तो आज हम जो रिव्यू करेंगे वो इन्वर्टर मोटर वाली जो top load washing machine है 11 केजी की, उसका हम रिव्यू करेंगे। तो जैसे कि आप सामने देख रहे हैं, सामने ये स्टिकर लगा हुआ आपको, ये 5 Star Rating के साथ है ये मशीन, और सा, साथ में आपको लगा हुआ साइड पे 12 इयर्स इसकी जो मोटर की वारंटी है, जो डिजिटल मोटर इन्वर्टर मोटर है उसकी 12 साल की कंपनी वारंटी देती है। तो ओवरऑल इसकी 3 साल की मशीन की वारंटी होती है। तो दोस्तों ये जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था, इसके बाद मैं आपको सारे इसके फीचर भी बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं आपको इसके जो मेन मेन की फीचर हैं वो आपको बता देता हूँ, इसमें आपको क्या क्या फैसिलिटी मिलेगी, क्या क्या है, क्या क्या नहीं, तो वो सबसे पहले मैं बताऊंगा। सबसे पहले कि जैसे मैं मोटर की बात कर रहा था, ये डिजिटल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी के साथ इसकी मोटर आ रही है। और जैसे कि ये सामने आप स्टिकर देख रहे हैं, 5 Star Rating के साथ पावर सेविंग जो हम बोल देते हैं, 5 स्टार Maximum Rating होती है, तो 5 स्टार के साथ ये मशीन आ रही है, पावर 5 Star Rating के साथ मशीन आ रही है। उसके अलावा जो active plus, active wash plus, इसमें जो इसके जो फीचर आप बोल सकते हैं उसमें एक ये ये चीज़ आ जाती है एक्टिव वॉश प्लस, और इसमें एक वोबल टेक्नोलॉजी भी है। जैसे कि इसमें इसके बाद मैं आपको ड्रम भी दिखाऊंगा जो कि डायमंड ड्रम है।
और इसका जो मैजिक डिस्पेंसर है जिसमें हम जो सर्फ वगैरह डालते हैं तो ऑटोमेटिकली वो उसको सर्कुलेट करता है और पानी के साथ नीचे डालता जाता है कपड़ों के बीच में। और मैजिक जो डिस्पेंसर है इसके साथ और हाँ सॉरी, ये जो मैजिक डिस्पेंसर आपको बोल रहा था जो जो जिसमें आप सर्फ वगैरह डालते हैं, उसके अलावा जो इसके इस, इसके बीच में एक मैजिक फ़िल्टर भी लगा हुआ, जैसे कि हम कपड़े जैसे घूमते हैं बीच में तो उसके जो रुएँ होते हैं, रेशे होते हैं, तो वो इधर उधर चिपक जाते हैं, तो वो फाइनली वो फ़िल्टर के बीच में इकट्ठे हो जाते हैं। तो वो भी इसके बीच में कहाँ पे फ़िल्टर लगा वो भी मैं दिखाऊंगा। और स्मार्ट चेक की इसमें टेक्नोलॉजी है। और उसके अलावा इको टब क्लीन है, इसमें एक फ़ीचर होता है इको टब क्लीन का, तो वो भी आपको मैं बताऊंगा आगे कैसे आपने इसमें जो केमिकल वगैरह जो सर्फ के रह जाते हैं, आपने इसको मतलब कि दो महीने बाद या छः महीने बाद आपने इसको साफ़ करना है तो कैसे करना है। और क्विक वॉश के इसमें जो अलग अलग फ़ीचर है, फिज़ी, क्विक वॉश और सुपर क्लीन वगैरह, ये सारे फ़ीचर हैं। डेलीगेट वॉश और सुपर क्लीन वॉश, ऐसे अलग अलग इसके की फ़ीचर हैं सारे, जो कि मैं आपको आगे जाके एक्सप्लेन करूंगा। जैसे सुपर क्लीन वॉश हो गया, एक्वा प्री रिजर्व हो गया, और डिले एंड हो गया, और और चाइल्ड लॉक हो गया, चाइल्ड लॉक भी इसमें फैसिलिटी है। और टोटल इसकी अगर हम कैपेसिटी देखें तो इसकी 11 किलो की कैपेसिटी है। तो हमारे थोड़े से कपड़े ज़्यादा होते हैं घर पे, तो उसके कारण हमने थोड़ी सी कैपेसिटी इसकी ज़्यादा ले ली। तो मतलब एक चा, चार से लेके पाँच मेंबर जो होते हैं उस उनके लिए ये सूटेबल है। और जैसे कि मैं आपको वारंटी का बोल रहा था, ओवरऑल मशीन की जो वारंटी थ्री इयर्स की है और जो बारह साल इसकी मोटर की वारंटी है। बारह साल में मोटर को अगर कोई भी किसी भी प्रकार की दिक्कत आती है तो कंपनी फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मोटर चेंज करके देगी या उसको रिपेयर करके देगी। वैसे वारंटी का मतलब तो यही होता है कि रिपेयर करके देगी। अगर वो रिपेयरेबल पार्ट्स होगा तो वो रिपेयर करेगी, अगर नहीं रिपेयरेबल पार्ट्स होगा तो कंपनी फिर वो एज इट इज़ वो चेंज करके चली जाएगी। और इसकी जो किलोवाट पर आवर 220 वाट किलोवाट आवर्स है पर ईयर, पूरे साल में 220 किलोवाट पर आवर के हिसाब से ये लेती है। और इसकी मैक्सिमम रोटेशन स्पीड है 700 rpm। और नॉइज़ लेवल इसका तो मेरे ख्याल कोई ख़ास इतना ख़ास नहीं है, बाकी कपड़ों के ऊपर आपके डिपेंड करता है। फिफ्टी डी बी कंपनी बोलती है और नॉइज़ लेवल जो स्पिनिंग का है फिफ्टी नाइन डी बी है और नॉइज़ लेवल सिक्सटी वन डी है। और रिंस का जो रिंस का जो नॉइज़ लेवल है वो सिक्सटी वन डी बी है। उसके अलावा जैसे कि आप ये मैंने मशीन ख़रीदी है जो Installation वो फ्री थी। और जैसे कि इसको आपको जो आपकी टैप होती है उसके साथ अटैच करके रखना पड़ता है, चाहे आप प्रॉपरली अटैच कर दे वो इसके साथ जो पाइप होती है वो आपको मैं बताऊंगा कौन सी पाइप है साथ में। और इसका जो मटेरियल है, जो टैंक है इसका, वो स्टेनलेस स्टील का टैंक है। और बाकी बॉडी ये बाहर से जो ये मेटल की है, ये सारी आप जो देख रहे हैं। ऊपर इसका जो पैनल है सारा प्लास्टिक का है।
और Samsung आपको पता ही है मेड बाय अपना कोरियन कंपनी है। तो वैसे जो मैन्युफैक्चरिंग अभी तो Samsung का प्लांट यहीं पे लगा हुआ है इंडिया में ही, तो मैन्युफैक्चरिंग तो आपको अपना मेड इन इंडिया की मिलेगी। और 5 Star Rating के साथ ये मशीन है। Model नंबर मैं आपको बता ही चुका हूँ। और इसके अलावा जो fully automatic top load top load washing machine है, ये affordable with great wash quality, easy to use. और इसकी कैपेसिटी मैंने जैसे आपको बता ही दी है। उसके अलावा इसकी वारंटी भी मैंने आपको बताई है अभी। और जो 9 वॉश प्रोग्राम है इसमें प्रीलोडेड है। और फीचर की बात करूँ, active wash, child lock, delay and magic dispenser, magic filter, smart check और टेम्पर्ड ग्लास विंडो है इसमें। तो चलिए दोस्तों, ये तो ये तो इसके की फीचर थे। उसके बाद हम आगे इसका रिव्यू करते हैं, प्रैक्टिकल करके देखते हैं इसमें क्या क्या फीचर हैं, क्या क्या नहीं, और इसमें क्या क्या दिया हुआ, क्या कैसा इसका ड्रम है, क्या है क्या नहीं। तो आगे हम जाके बिल्कुल क्लोजली इसका आगे से रिव्यू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, आगे मैं आपको बिल्कुल क्लोज से दिखाता हूँ ये मशीन। दोस्तों ये था इसका जो 5 Star Rating का स्टिकर लगा हुआ। ये जैसे कि आप इसमें पावर कंजप्शन लिखी हुई सारी, और लोड कैपेसिटी लिखी हुई है 11 kg की है, और वाटर कंजप्शन जो अपना 16.4 kg पर साइकिल, और उसके अलावा इसका Model नंबर लिखा हुआ है, और Brand जो Samsung का है, और Fully Automatic ये अपना Washing Machine है। और एनर्जी कंजप्शन अगर देखा जाए तो कंपनी लिखा है 0.0093 लिखा हुआ, तो ये कंपनी की रेटिंग है। और उसके अलावा ये 12 ईयर्स की इसकी जो वारंटी है on the motor digital inverter technology, तो इसकी डिजिटल मोटर अभी आ रही है। तो जैसे कि मैंने पहले भी रिव्यू किया था, ये एक्टिव वॉश प्लस ये पहले भी था, अभी जो इन्होंने बीच में ऐड कर दिया इसका डिजिटल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी और वोबल टेक्नोलॉजी। ये वोबल टेक्नोलॉजी पहले भी थी और अभी जो डिजिटल इन्वर्टर मोटर इसकी साथ में इन्होंने ऐड कर दी। तो चलिए दोस्तों, इसके बाद हम आपको इसका खोल के दिखाता हूँ टब। तो सबसे पहले तो हम इसको ओपन करते हैं। तो ये जो 1 kg का आपको अलग से मिलेगा। अभी जो टी सीरीज़ आ रही है उसमें ये चीज़ नहीं है। इसमें अगर आप कोई कपड़े वगैरह रब करना चाहें तो वो रब कर सकते हैं। जैसे कॉलर वगैरह काफ़ी गंदे होते हैं तो उसको रब करके आप यहाँ पे यहीं पे रब करके तो भी अलग से आप उसको धो सकते हैं। तो ये दोस्तों साइड पे एक दिया हुआ, यहाँ से जैसे आप रब करेंगे तो आपको पानी की ज़रूरत तो पड़ेगी। तो उस टाइम पे ये साइड पे एक बटन है, ये आप प्रेस करेंगे तो यहाँ से पानी आना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ से ये वाटर जेट लिखा हुआ है जैसे, तो यहाँ से पानी आना शुरू हो जाएगा। आपने कोई भी चीज़ रब करनी है वो काफ़ी ज़्यादा बल्कि आ, मतलब भी गंदी है तो उसको आप यहाँ पे रब करके धो सकते हैं। ये 1 kg का अलग से ड्रम है। टोटल जो नीचे वाला ड्रम है वो बारह के जी का, ग्यारह के जी का है और 1 kg का ये आपको ट्रे मिल जाती है, जिसको हम सिंक भी बोल देते हैं। तो दोस्तों ये था इसका जो डायमंड ड्रम, ये ऊपर सिंक था लगा हुआ जो, तो ये इसका यहाँ से वाटर जेट है और ये नीचे इसका आ गया डायमंड ड्रम। तो जैसे कि आप साइड पे देख रहे हैं एक डायमंड ड्रम है, कंपनी इसको डायमंड ड्रम बोलती है। जो Pulsator है इसका, तो नॉर्मल हम मशीनों में देखते हैं ये जो इसका घूमता है Pulsator, तो ये जो होता है ये नॉर्मल प्लास्टिक का ही आता है। तो दोस्तों ये भी जो स्टेनलेस स्टील में ही है। तो इसके फ़िल्टर की मैं बात कर रहा था, जैसे कि ये वाला इसका फ़िल्टर है, आपको निकाल के दिखा देता हूँ अभी। ये इसका फ़िल्टर है, इसको हमने अभी ये जो कपड़े वॉश किए हैं इसको हम जैसे कि अभी ये कपड़े वॉश करके हमने इसको साफ़ कर दिया साथ के साथ ही। ये इसका फ़िल्टर है। यहाँ पे क्या होता है कि जैसे कपड़े हमारे घूमते हैं बीच में, तो इसमें जो रुएँ वगैरह होते हैं ना, जो गर्म कपड़ों के या किसी भी कपड़े के लगा लो, तो वो इसके बीच में अटक जाते हैं, अभी आगे मशीन में नहीं, इधर उधर नहीं फंसते। तो ये हाइजीन मैजिक फ़िल्टर है, तो ये इसके साइड पे ऐसे लग लग जाता है। तो ये इसका नीचे Pulsator है जो डायमंड सॉरी अपना स्टेनलेस स्टील में है, और ये इसके डायमंड कट है। उस ये आपको पता ही है, ये Fully Automatic है। इसी में आपके जो कपड़े वॉश होंगे, इसी में आपके रिंस होंगे, इसी में आपके स्पिन होंगे कपड़े। तो इसके साथ में ये जो शेक भी दिए हुए हैं साथ में, कि जो जैसे स्पिनिंग होगी, स्पिन करेंगे कपड़े तो ये साथ के साथ इसका पानी यहीं से इनके जो होल है यहाँ से निकल जाएगा। तो यहाँ पे ये डिटर्जेंट डालने के लिए मैजिक डिस्पेंसर और सॉफ्टनर है। तो इसको मैं खोलूँगा, जैसे कि ये देखिए इसमें ये कि ये पंखा टाइप लगा हुआ, ये देखिए, और इसमें साथ में ना बीच में यहाँ पे एक ये आपको छोटे छोटे होल नज़र आ रहे हैं। तो यहाँ से जैसे हम सर्फ या कोई लिक्विड वगैरह डालते हैं तो ऊपर से ये पानी गिरता है। तो पानी गिरने के साथ ये थोड़ा सा घूमता भी है पंखा, जो इसका फ़ैन लगा हुआ, तो पानी के प्रेशर से ये घूमेगा और जो पानी बीच में उसके घुल के सफ़र सॉरी सर्फ जो उसके साथ मिक्स होके पानी, तो वो नीचे गिरना शुरू हो जाएगा। तो ऐसे ये बंद होके तो <clears throat> ये पीछे लग जाता है। ऐसे हम इसको बंद करेंगे तो ये फाइनली ये चलनी शुरू हो जाएगी। तो दोस्तों आगे थोड़ा सा मैं आपको इसको साइड से दिखा देता हूँ। ये साइड से इसका ओवरव्यू है, ये देखिए, और पीछे से आपको दिखा देता हूँ। ये पीछे से इसकी जो इनलेट और आउटलेट पाइप है, जहाँ से इसका पानी अंदर जाएगा, और जहाँ से यहाँ से आप टैप का जो पाइप यहाँ पे लगाओगे तो यहाँ से पानी अंदर जाएगा। ये नीचे जो ड्रेन वाटर है, ये इसकी पाइप है, ये देखिए। तो ये पीछे इसका बैक है सारा।
तो दोस्तों मेरे को Samsung की एक चीज़ बहुत अच्छी लगी। हमारी ये मशीन जो थी ये ना एक्चुअली ऊपर चढ़ाते चढ़ाते ना थोड़ी सी ना डैमेज हो चुकी थी। इसकी जो बॉडी थी यहाँ से साइड से ना थोड़ा सा दिक्कत हो गया था, मतलब भी डेंट वगैरह पड़ गए थे। तो कंपनी की सर्विस इतनी फास्ट है, मैं किसी कंपनी को प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, तो मैं एक चीज़ आपको बता रहा हूँ जो प्रैक्टिकल मैंने ये चीज़ की है अभी। तो इतनी फास्ट सर्विस है इसकी कि साथ के साथ ही इन्होंने जो इसका साइड वाला सारा वॉल था, ये वाला, ये पूरा का पूरा, तो सारा इन्होंने नेक्स्ट डे में ही चेंज कर दिया। वो थोड़ी सी जो इनके वर्कर आते हैं उनकी गलती थी थोड़ी सी, तो उसके कारण वो थोड़ा सा नुकसान हो हो गया था। लेकिन कंपनी ने कोई पल्ला नहीं झाड़ा। कंपनी को मैंने कंप्लेंट रेज़ की तो नेक्स्ट डे में आके कंपनी Installation भी कर गई और साथ में इसका जो पैनल था वो भी चेंज करके चली गई। साथ जो साइड्स, इसको बॉडी बोल देते हैं हम, वो चेंज उन्होंने चेंज करवा दिया। इनकी सर्विस काफ़ी अच्छी लगी मेरे को। तो ऑलरेडी हम पहले से ही Samsung के कस्टमर हैं, तो काफ़ी प्रोडक्ट हमारे पास हैं Samsung के। Washing Machine है, दो Washing Machine है, एक पहले भी हमने ली थी नाइन के जी की, और उसके अलावा जो रेफ्रिजरेटर है वो भी Samsung का यूज़ कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों अभी हम इसके पैनल की तरफ चलते हैं। तो जैसे कि ये सामने आपको पैनल नज़र आ रहा है, तो सबसे पहले तो ये पावर का बटन है और ये स्टार्ट और पाउज़ का है। और जैसे ही आप इसको मशीन को लगाएंगे उसके बाद आपको ये पावर ऑन करना पड़ेगा, ये इसका पैनल ऑन हो जाएगा। उसके अलावा ये सबसे पहले जो इसका प्रोग्राम है फिज़ी, अगर आप नॉर्मल मिक्स कपड़े डालते हैं, नॉर्मल हम डेली रूटीन में जो धोते हैं वो फिज़ी के ऊपर धोए जाएंगे, जो वॉश करेगा ये, तो आप इसके ऊपर भी रख सकते हैं। मैक्सिमम टाइम इसमें वन आवर और फोर मिनट का टाइम लेता है। उसके अलावा अगर आपको क्विक वॉश चाहिए, सेकंड इसका प्रोग्राम है जो क्विक वॉश, इसमें ये चालीस मिनट में कपड़े धोता है, फोर्टी एट मिनट का टोटल टाइम होता है, आठ मिनट में ये पानी लेता है और उसके बाद ये चालीस मिनट में कपड़े धो देता है। उसके अलावा सुपर क्लीन, अगर आपके कपड़े काफ़ी गंदे हैं तो उसमें आप सुपर क्लीन यूज़ कर सकते हैं। और एनर्जी सेविंग की एनर्जी, ये एनर्जी की कंजप्शन ये कम करे, उसमें आप ये वाला फीचर यूज़ कर प्रोग्राम यूज़ कर सकते हैं। अगर आप जीन्स धो रहे हैं तो जीन्स का ये अलग से प्रोग्राम दिया हुआ। तो ये सभी जितने भी प्रोग्राम दिए हुए, ये डेलीगेट्स हो गया, ये सोक हो गया, अगर आपने गर्म कपड़े वगैरह वॉश करने हैं। उसके अलावा एक्वा प्री रिजर्व हो गया। तो उसके अलावा ये इको टब क्लीन है, ये अलग से फीचर है। तो इसमें ये जो टोटल ये प्रोग्राम सारे कपड़े धोने के लिए, ये इको टब है मशीन को क्लीन करने के लिए अंदर से, आ, आ, ये इको क्लीन टब है, ये टब को क्लीन करने के लिए। उसके अलावा एक्टिव वॉश है और पावर वॉश है। इसमें जैसे आप प्रोग्राम सेलेक्ट करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली जो उसकी स्पीड होगी मोटर की, जो ड्रम की घूमने की स्पीड है, लो मिड हाई, ये ऑटोमेटिकली ये सेलेक्ट करेगा। तो इसमें आप कुछ भी नहीं करेंगे, ये मैनुअली कुछ भी सेट नहीं होगा यहाँ से। तो ये ड्रेन वाटर ये ऑटोमेटिकली आपको यहाँ पे इंडिकेशन देता रहेगा। जैसे कि आप ये देख रहे हैं, ये ऊपर एलईडी के निशान बने हैं ना वाइट कलर के, ये सारी एलईडी यहाँ पे ऑन होती है। अभी आपको मैं ऑन करके भी दिखाऊंगा। तो ये सारे एलईडी ऑन भी होते हैं, साथ में ब्लिंक भी करते हैं। जो जो ये लेवल दस बताता है। तो ये वाटर लेवल है, जैसे ही हम मशीन ऑन करेंगे कपड़े डाल के, तो जैसे हम स्टार्ट करेंगे, उसके अलावा ये मेजरमेंट करता है सारी कपड़ों की, कितने आपने कपड़े डाले उसके हिसाब से ये पानी लेगा पहले, उसके बाद फिर ये अपना जो हमने प्रोग्राम सेलेक्ट किया है तो वो फिर प्रोग्राम आगे रन करना शुरू कर देता है। तो दोस्तों ये तीन बटन है, वॉश, रिंस और पावर स्पिन। ये अगर हम इसको मैनुअली ऑपरेट करना चाहते हैं कि बार बार मशीन पानी ना निकाले, और जैसे कि आपको पता है ऑटोमेटिक में तो ये खुद ही पानी लेगी और खुद ही पानी ये निकालेगी, दो या तीन तीन बार तो ये पानी कम से कम लेती ही है। तो इसमें अगर आप मैनुअली यूज़ करना चाहते हैं कि बार बार मशीन पानी ना निकाले, ज़्यादा पानी की कंजप्शन ना हो, तो उसमें आप क्या कर सकते हैं, फिर मैनुअली इसको आप ऑपरेट कर सकते हैं। जैसे कि आप ये वॉश के ऊपर जाओगे तो ये वॉश करना शुरू कर देगा। जैसे कि पंद्रह बीस मिनट आपने वॉश कर लिया, उसके बाद आप रिंस करना चाहते हैं, पंद्रह बीस मिनट आपने रिंस के ऊपर क्लिक कर दिया तो वो रिंस होना शुरू हो जाएगा। और उसके अलावा स्पिन, तो स्पिन आपने जितने टाइम भी करना है, जैसे पानी निकल गया कपड़ों का तो उसके बाद आप आ, कपड़े कपड़ों को निकाल सकते हैं। और ऊपर ये वॉश, रिंस, स्पिन, ये तीनों फीचर हैं, एक टाइम पे ये ब्लिंक करते हैं। जैसे कि हमने ये पहले वाला फंक्शन फिजी सेलेक्ट किया प्रोग्राम, उसके पहले ये पानी लेगा, पानी का लेवल ये बता देगा, या दस तक ले रहा है या सात आठ तक ले रहा है। तो वो लेके जैसे ही मशीन स्टार्ट होगी तो उसके बाद ये वॉश का ये ब्लिंक करना शुरू हो जाएगा। वॉश का कंप्लीट होगा, ये लाइट ऑफ हो जाएगी। उसके बाद रिंस का स्टार्ट होगा तो फिर ये वाला ब्लिंक करना शुरू हो जाएगा। उसके बाद ये बंद हो जाएगी लाइट, तो फिर जैसे ये स्पिन करेगा थ्री सेकंड के लिए, तो ये स्पिन का ब्लिंक करना शुरू हो जाएगा। और यहाँ पे ये इसकी छोटी सी एक डिजिटल जो स्क्रीन दी हुई है, यहाँ पे ये टोटल सभी इसके जो अपना आप प्रोग्राम सेलेक्ट करोगे उसके ये वो बता अपना टाइमिंग बताता है, ये टोटल कितनी टाइमिंग लेगा। तो दोस्तों आगे हम आपको इसको थोड़ा सा ऑन करके दिखाते हैं मशीन को। तो दोस्तों जैसे कि मैंने ये मशीन ओपन अभी ऑन की है, तो सबसे पहले हम इसका पावर बटन दबाएंगे तो ये मशीन ऑन हो चुकी है। तो उसके बाद ये स्टार्ट हो, जैसे ये स्टार्ट का बता रहा है, ये वाटर सेव का बता रहा है, और ये मिड, ये जो पावर की इसकी जो मोटर की जो स्पीड रहेगी वो यहाँ से जैसे हमने ये क्विक सेलेक्ट किया हुआ, तो जैसे ही हम स्टार्ट करेंगे तो ये पानी का लेवल लेना शुरू कर देगा। तो ये पहले मेजरमेंट करता है कपड़ों की, तो जैसे कि बीच में टब वगैरह घूमना शुरू हो जाता है, तो उसके बाद ये पानी लेके तो फाइनल आपको ये टाइम फिर बताएगा कि टोटल ये कितना टाइम लेगा। जैसे कि क्विक वॉश में हमें ये अभी इसका टब घूमना शुरू होगा, शायद आपको नज़र आ रहा होगा, ये देखिए ये टब नज़र आ रहा है ना, अभी वो मेजरमेंट ले रहा है कि कितना पानी मशीन को चाहिए, कितने बीच में कपड़े हैं। तो दोस्तों एक बात का आप ज़रूर ख्याल रखना कि हमें भी इंस्ट्रक्शन दी गई है, जितना ये टोटल टब है ना, मान लो ग्यारह किलो का, ग्यारह किलो का टब आपने बिल्कुल ऊपर तक नहीं भरना कि उससे मशीन को भी थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है आपकी। तो स्पेशली वो इंस्ट्रक्शन देके गए हैं Samsung वाले कि जितना भी हो सके आप टब का जो बिल्कुल टॉप है वहाँ से थोड़े से नीचे ही रखो कपड़े, मोस्ट ज़्यादा आपने इसको भरना नहीं, क्योंकि पानी के साथ कपड़ों का वेट भी होता है, फिर पानी का वेट भी होता है, उसके कारण काफ़ी ज़्यादा हैवी हो जाता है टब, तो जिसके कारण मोटर के ऊपर आपके काफ़ी ज़्यादा लोड डलता है।
तो उसके कारण आप जितना टब है टोटल उससे नीचे ही रखो कपड़े। हाँ तो दोस्तों मैं आपको इन्वर्टर जो डिजिटल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी बताना भूल गया था। तो डिजिटल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी में क्या होता है कि जैसे कि हम अभी जितने रेफ्रिजरेटर भी आ रहे हैं उसमें अलग अलग जो उसकी कंप्रेसर की स्पीड होती है वैसे ही इसकी स्पीड भी है। मान लो 300 किलोवाट की ये मोटर है, तो एक एग्जांपल दे रहा हूँ मैं, एग्जांपल के तौर पे ये दोस्तों ये अभी बता दिया इसने, ये वाटर लेवल ये इतना लेगा वन से लेके टू तक, उसके बाद टोटल थर्टी नाइन मिनट लेगा। तो ये अभी ये वॉश ब्लिंक कर रहा है, तो वॉश ये पानी लेके इसके बाद ये वॉशिंग स्टार्ट कर देगा, वॉशिंग के बाद ये रिंस करेगा, फिर स्पिन करेगा। तो दोस्तों जैसे कि मैं आपको बता रहा था कि इन, डिजिटल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी, मान लीजिए तीन सौ तीन सौ वाट की मोटर है, तो 300 वाट हर बार अगर आप चलाओगे तो वो 300 वाट के ऊपर नहीं चलेगी। इन्वर्टर टेक्नोलॉजी का मतलब ये है कि जितने कपड़े आपने डाले हैं तो जितनी उसको पावर की पावर की ज़रूरत है वो पावर की कंजप्शन उतनी ही करेगा। तो ये जिस जिसके कि आपका इलेक्ट्रिसिटी का बिल भी बचेगा और और इलेक्ट्रिसिटी का बिल भी बचेगा और जिसने जिसके कारण आपका बिल भी कम आएगा। और ये इसकी जो मेन टेक्नोलॉजी थी इन्वर्टर टेक्नोलॉजी कि उसी 300 वाट के ऊपर नहीं वो मोटर काम करेगी, उस टाइम पे वो कम कंजप्शन करेगी आपकी पावर की। तो यही जो इन्वर्टर टेक्नोलॉजी का हमें फ़ायदा है कि वो जो मोटर होगी वो अलग अलग स्पीड के ऊपर चलेगी और अलग अलग स्पीड में ऐसे होगा कि लो स्पीड पे चल रही है तो आपकी पावर कंजप्शन कम करेगी, जैसे कि तेज़ चलेगी या फुली मान लो 300 वाट की मोटर है तो 300 वाट पे चलेगी तो वो फिर पूरी जितनी उसको पावर चाहिए उतनी ही लेगी। मतलब आपके कपड़ों और वे जो पानी जितना वो यूज़ कर रही हैं कपड़ों के हिसाब से ही मोटर आपकी उतनी इलेक्ट्रिसिटी ही यूज़ करेगी और उसी हिसाब से ये पानी भी उतना ही यूज़ करती हैं जितने आपने यहाँ पे कपड़े डाले। तो दोस्तों ये छोटा सा रिव्यू था जो Samsung की fully automatic top load machine. तो वैसे तो मैं लेने के लिए फ्रंट लोडर गया, फ्रंट लोड गया था, जो फ्रंट लोडर मशीन होती है, लेकिन उसका टब थोड़ा सा मेरे को छोटा लगा तो उसके कारण फिर मैंने थोड़ा सा आइडिया चेंज कर दिया अपना। तो ये थी अपना टॉप लोड Samsung की मशीन 5 Star Rating के साथ जे सीरीज़ की। तो अभी तक जो टी सीरीज़ आ रही है वो अभी 10 किलो तक की अवेलेबल है, 11 किलो तक आई नहीं है अभी। तो इससे ऊपर जितनी भी आ रही है सभी जे सीरीज़ की मशीन ही आ रही हैं। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हैं, यहीं पे समाप्ति करेंगे। वीडियो अच्छा लगे आप लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल MrIndia Infos पे आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much. जय हिंद।